प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के दूर दर्शी नेत्रितों में भारती रेलवे में अभूत पूर्व बदलाव देखने को मिल रहा है। मोधी सरकार ने अपने थीसरे कारेकाल की शुरुवात में ही रेल से सफर करने वाले यात्रियों को एक बड़ी सौकान दी है। जी हाँ, रेलवे ने अब 1250 मेल और एक्सप्रेस ट्रेल गाड़ियों में अतरिक्त कोच लगाने की तैयारी शुरू कर दी है। बेल और एक्सप्रेस ट्रेन में जनरल कोच को बढ़ाया जाएगा जिसके लिए 2500 जनरल कोच के अतरिक्त उत्पादन का फैस्ता लिया क्या है। इस फैसले से आम जनता को रहत मिलेगी और जनरल कोच में अतरिक्त 18 करोड यात्री सफर कर सकेंगे। इसके अलावा 1347 स्लीपर श्रेनी के कोच भी बना कर तयार किये जाएगे जिससे वेटिंग की समस्या में कमी आएगी। एवं ट्रेन से सफर करना और अधिक आसान हो जाएगा। आज रेलवे का ना सिर्फ कायकल्प हुआ है बलकि जरजर स्थिती में रहने वाला रेलवे आज देश की आर्थिक स्थिती मजबूत करने में महत्रपून भोमिका निभा रहा है। जो संभव हो पाया है प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र बोधी के कारण।